Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. इस वीडियो में हम राजस्थान के प्रमुख किसान आंदोलन इस टॉपिक के प्रीवियस ईयर परीक्षाओं में हुए क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, जो कि आने वाले एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। पहला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस क्षेत्र ने कृषक आंदोलन प्रारंभ करने में पहल की थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सीकर, अलवर, मेवाड़ और मारवाड़। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पर मेवाड़। मेवाड़ क्षेत्र के जो कृषक थे उन्होंने सबसे पहले आंदोलन करने में पहल की थी। और मेवाड़ में भी जो बिजौलिया किसान आंदोलन है, जिसमें धाकड़ जाति के किसानों ने भाग लिया था सबसे ज़्यादा, इन्होंने आंदोलन करने में प्रमुख भूमिका निभाई थी। तो आपको याद रखना है, मेवाड़ क्षेत्र के कृषक आंदोलन ने प्रारंभ करने की पहल की थी। अगला क्वेश्चन है, बिजौलिया किसान आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे? बिजौलिया भीलवाड़ा में पड़ता है, यहीं पर धाकड़ जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे बिजौलिया किसान आंदोलन में। इस ठिकाने में भू राजस्व निर्धारण और संग्रह की पद्धति इस आंदोलन का मुख्य मुद्दा थी। विभिन्न प्रकार के कर लगा दिए गए थे ठिकानेदारों के द्वारा, ठाकुरों के द्वारा, इसलिए यह आंदोलन हुआ था। और ये आंदोलन आरंभ कब हुआ था? अठारह सौ सत्तानवे में आरंभ हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसका आरंभ भी याद रखना है आपको और अंत भी याद रखना है, ठीक है। बिजौलिया किसान आंदोलन अठारह सौ सत्तानवे में आरंभ हुआ था और चौवालीस वर्ष तक ये लगभग चला था, ठीक है। सबसे लंबा किसान आंदोलन है, ये भी आपको याद रखना है। बिजौलिया किसान आंदोलन सबसे लंबा किसान आंदोलन है। खत्म कब हुआ था ये? 1941 में खत्म हुआ था और लगभग चौवालीस वर्षों तक चलने वाला सबसे लंबा किसान आंदोलन था। आगे हम और डिस्कस करेंगे इसके बारे में। राजस्थान कृषक आंदोलन का प्रारंभ सर्वप्रथम कहाँ पर हुआ? तो राजस्थान में बिजौलिया में कृषक आंदोलन का प्रारंभ हुआ था और कब हुआ था? अठारह सौ सत्तानवे में धाकड़ जाति के किसानों के द्वारा विभिन्न प्रकार के लाग बागों से विरुद्ध में, ठीक है। चौरासी प्रकार के लाग बाग उस टाइम थे, ये भी क्वेश्चन आता है कि चौरासी प्रकार के लाग बाग थे बिजौलिया ठिकाने में, उनके विरुद्ध किसानों ने आंदोलन किया था। राजस्थान में संगठित किसान आंदोलन कहाँ से आरंभ हुआ था? तो करेक्ट आंसर होगा इसका बिजौलिया से। राजस्थान में बिजौलिया से संगठित किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ था। बिजौलिया किसान आंदोलन के प्रणेता कौन थे? ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आ सकता है एग्जाम में। बिजौलिया किसान आंदोलन के जो प्रणेता थे वो थे अशोक परमार, ठीक है। बिजौलिया भीलवाड़ा का किसान आंदोलन, बिजौलिया ठिकाने का जो मूल नाम था वो था बिजियावल्ली।
ये भी आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है कि बिजिया बल्ली किसका पुराना नाम है? तो बिजिया बल्ली बिजौलिया का पुराना नाम है। और यहाँ के जो प्रवर्तक थे वो थे अशोक परमार। जो बिजौलिया ठिकाना था उसके प्रवर्तक थे अशोक परमार। अशोक परमार भरतपुर के रहने वाले थे। इन्होंने खानवा के युद्ध में, जो खानवा का युद्ध हुआ था 1527 में राणा सांगा और बाबर के मध्य, उसमें सांगा की सहायता की थी। इससे प्रसन्न होकर सांगा ने अशोक परमार को ऊपरमाल की जागीर प्रदान की थी। कहाँ की? ऊपरमाल की जागीर प्रदान की थी। और अशोक परमार बिजौलिया किसान आंदोलन के क्या थे? प्रवर्तक थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, 1890 के दौर में बिजौलिया में जागीरदार कौन थे? तो बिजौलिया में परमार जागीरदार थे। मैंने आपको बताया था अशोक परमार। अशोक परमार भरतपुर के रहने वाले थे। राणा सांगा ने इन्हें उपरमाल की जागीर प्रदान की थी। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। अशोक परमार को उपरमाल की जागीर किससे प्राप्त हुई? तो मैंने आपको बताया था खानवा के युद्ध में महाराणा सांगा की इन्होंने सहायता की थी। इससे प्रसन्न होकर महाराणा सांगा ने इन्हें उपरमाल की जागीर प्रदान की थी। ठीक है, सेकंड ऑप्शन महाराणा सांगा करेक्ट होगा। बिजौलिया कृषक आंदोलन प्रारंभ कब हुआ था? तो मैंने आपको बताया था अठारह सौ सत्तानवे में प्रारंभ हुआ था ये, और 1941 में ये खत्म हुआ था। कितने वर्ष तक चला था ये? लगभग चौवालीस वर्षों तक ये चला था। ठीक है, सवाई कृष्ण सिंह के समय ये चालू हुआ था। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि बिजौलिया कृषक आंदोलन किसके समय में प्रारंभ हुआ? तो सवाई कृष्ण सिंह के समय में ये प्रारंभ हुआ था। बिजौलिया ठिकाने में भूमि कर निश्चित करने के लिए कूता प्रथा प्रचलित थी। कूता प्रथा प्रचलित थी। ये राव कृष्ण सिंह के समय बिजौलिया की जनता से लग, जनता से लगभग चौरासी प्रकार की लाग बाग वसूल की जाती थी। इसके बाद 1903 में राव कृष्ण ने चवरी कर लगा दिया। ये चवरी कर क्या था? लकड़ी, लड़की के विवाह पर एक कर था। चवरी कर क्या था? लड़की के विवाह पर एक कर देना होता था, वो चवरी कर था। और इसके बाद जो कृष्ण सिंह के उत्तराधिकारी हुए थे वो थे पृथ्वी सिंह। ये भी आपको याद रखना है, कृष्ण सिंह के उत्तराधिकारी हुए थे पृथ्वी सिंह। और पृथ्वी सिंह ने कौन सा कर लगा दिया? उन्होंने तलवार बनाई कर लगा दिया। ठीक है, पहले से कूंता प्रथा थी भूमि के लिए, उसके बाद कृष्ण सिंह ने चवरी कर लगा दिया लड़की के विवाह पर। उसके बाद उनके उत्तराधिकारी हुए पृथ्वी सिंह, उन्होंने तलवार बंधाई कर लगा दिया। इससे किसानों में रोष हो गया और सबसे लंबा कृषक आंदोलन बिजौलिया कृषक आंदोलन लगभग चौवालीस वर्षों तक चला। अठारह सौ सत्तानवे में ये राव कृष्ण सिंह के समय प्रारंभ हुआ था। ठीक है, इतना आपको याद रखना है। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक जरूर करें। अगला क्वेश्चन है, चबरी कर की प्रकृति क्या थी? तो मैंने आपको बताया चबरी कर पुत्री के विवाह पर एक प्रकार का कर था। चबरी कर लगाया किसने था? सवाई कृष्ण सिंह ने। सवाई कृष्ण सिंह ने, जिसके टाइम पर बिजौलिया किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ था अठारह सौ सत्तानवे में। ठीक है, मैं आपको इतनी बार बताऊंगा कि आपको डेट रट जाएगी। ठीक है, बिजौलिया आंदोलन का दूसरी बार प्रारंभ होने का कारण क्या था? तो मैंने आपको बताया चवरी कर। सबसे पहले तो बिजौलिया किसान आंदोलन कूता प्रथा के कारण चालू हुआ था। कूता प्रथा क्या थी? कूता प्रथा एक प्रकार का जमीन के पर भूमि निश्चित करने का एक कर था। इसके बाद चवरी कर लगाया, जो कि लड़की के विवाह पर कर था। फिर बिजौलिया किसान आंदोलन में जो कृष्ण सिंह थे ठाकुर वहाँ के, उनके ही पुत्र थे पृथ्वी सिंह, जिन्होंने तलवार बंधाई कर लगा दिया। ठीक है, ये भी प्रमुख कारण था बिजौलिया किसान आंदोलन का। अगला क्वेश्चन है, बिजौलिया में तलवार लाग नाम से नई लागत किसने लगाई थी? तो पृथ्वी सिंह ने तलवार बंधाई कर नाम से एक लाग लगाई थी। तलवार बंधाई शुल्क क्या था? तलवार बंधाई शुल्क एक उत्तराधिकार शुल्क था। जब भी कोई ठाकुर गद्दी पर बैठता था किसी ठिकाने की पर, तो उसको अपने राजा को एक कर भेजना होता था और उसी को ये जो ठाकुर होते थे ये तलवार बंधाई के रूप में वसूल करते थे। तलवार बंधाई कर और भी रियासतों में होता था, ठीक है। मेवाड़ में इसको तलवार बंधाई कर के नाम से जाना जाता था, जो कि उत्तराधिकार शुल्क होता था। तलवार बंधाई क्या थी? नए जागीरदार की गद्दी नसीनी के समय उत्तराधिकार के रूप में राज्य द्वारा लिया जाने वाला उत्तराधिकार शुल्क होता था। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिजौलिया किसान आंदोलन 1913 का नेतृत्व किसने किया था? तो बिजौलिया किसान आंदोलन 1913 का नेतृत्व किया था साधु सीताराम दास ने। किसने? साधु सीताराम दास ने। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। 1916 ईस्वी में साधु सीताराम दास की अध्यक्षता में किसान पंच बोर्ड की स्थापना की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि किसान पंच बोर्ड की स्थापना किसने की थी। तो किसान पंच बोर्ड की स्थापना की थी साधु सीताराम दास ने, और कब की थी? 1916 में। डेट भी आपको याद रखनी है, ईयर भी 1916 में किसान पंच बोर्ड की स्थापना साधु सीताराम दास ने की थी। इसके बाद 1916 के बाद ही 1917 में विजय सिंह पथिक ने, विजय सिंह पथिक जानते होंगे आप, बिजौलिया किसान आंदोलन का जनक कहा जाता है इन्हें, नेता कहा जाता है। तो विजय सिंह पथिक, इनका बचपन का नाम भी आपको याद रखना है, भूप सिंह इनका बचपन का नाम था। तो विजय सिंह पथिक ने 1917 में एक और पंच बोर्ड की स्थापना की थी, जिसको उपरमाल पंच बोर्ड बोला जाता है। उपरमाल पंच बोर्ड। एक तो मैंने आपको बताया किसान पंच बोर्ड, जिसकी स्थापना 1916 में साधु सीताराम दास ने की। 1917 में विजय सिंह पथिक ने उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की थी। बिजौलिया में क्रांति का सूत्रपात किया था, और ये जो उपरमाल पंच बोर्ड है ये बेरीसाल गांव में किया था गठित। ठीक है, कौन सा गांव है? बेरीसाल गांव।
और जो उपरमाल पंच बोर्ड था, इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया? इसका अध्यक्ष बनाया गया मन्ना पटेल को। ये भी आपको याद रखना है, मन्ना पटेल को उपरमाल पंच बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें। सीताराम साधु का निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंध था? ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो करेक्ट आंसर होगा इसका थर्ड ऑप्शन, बिजोलिया कृषक आंदोलन से संबंध था सीताराम साधु का। इन्होंने 1916 में कौन सी पंच बोर्ड बनाई थी? किसान पंच बोर्ड बनाई थी। ये आपको याद रखना है, किसान पंच बोर्ड। अगला क्वेश्चन है, विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया आंदोलन में भाग कब लिया था? तो विजय सिंह पथिक ने 1917 में उपरमाल पंच बोर्ड बनाई थी, जिसका अध्यक्ष मन्ना पटेल को बनाया गया और इसकी स्थापना की थी बेरीसाल गांव में। तो 1917 ईस्वी में विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लिया था। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। 1917 में निम्नलिखित में से किसने बिजोलिया किसान पंचायत का आयोजन किया था? करेक्ट आंसर होगा विजय सिंह पथिक ने। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। किसान पंचायत जिसकी स्थापना सन 1916-17 में की गई थी, इस संगठन का संबंध किससे था? तो 1916 में किसान पंच बोर्ड और 1917 में उपरमाल पंच बोर्ड, दोनों ही संबंधित थे बिजोलिया से। किसान पंच बोर्ड की स्थापना साधु सीताराम दास ने की थी और उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना विजय सिंह पथिक ने की थी। बिजोलिया के किसानों में जागृति के लिए मित्र मंडल बिजोलिया नामक संगठन की स्थापना किसने की थी? तो मित्र मंडल नामक संगठन की स्थापना की थी साधु सीताराम दास ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंफ्यूज नहीं होना है, विजय सिंह पथिक करके नहीं आना है आंसर। साधु सीताराम दास ने की थी मित्र मंडल की स्थापना, ये आपको जरूर याद रखना है। और साधु सीताराम दास ने ही किसान पंच बोर्ड की स्थापना भी की थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, बिजोलिया किसान आंदोलन के जनक कौन थे? तो मैंने आपको बताया था विजय सिंह पथिक, इनका नाम था भूप सिंह, इनको ही बिजोलिया किसान आंदोलन का जनक कहा जाता है। और ये कब शामिल हुए थे आंदोलन में? 1917 ईस्वी में, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भूप सिंह का संबंध किस आंदोलन से था? भूप सिंह यानी विजय सिंह पथिक, इनका संबंध बिजोलिया किसान आंदोलन से था। सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। कृषकों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के लिए विजय सिंह पथिक ने किस संस्था की स्थापना की थी? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा राजस्थान सेवा संघ। विजय सिंह पथिक ने राजस्थान सेवा संघ, उपरमाल पंच बोर्ड, इसके अलावा कौन कौन से बनाए थे? राजस्थान सेवा आश्रम, राजस्थान सेवा आश्रम, ठीक है। इसके अलावा विद्या प्रचारणी सभा, एक नाम ये भी याद रखना है आपको, विद्या प्रचारणी सभा, ये भी आ सकता है क्वेश्चन में कि विद्या प्रचारणी सभा की स्थापना किसने की थी? तो विजय सिंह पथिक ने ही विद्या प्रचारणी सभा, राजस्थान सेवा आश्रम, राजस्थान सेवा संघ, उपरमाल पंचबोर्ड, इन संस्थाओं की स्थापना की थी। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? सेकंड ऑप्शन। कृषकों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के लिए विजय सिंह पथिक ने राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की थी। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। बिजौलिया किसान आंदोलन के दौरान प्रवर्तित विद्या प्रचारणी सभा के प्रवर्तक कौन थे? मैंने आपको बताया था कि विजय सिंह पथिक, इनका मूल नाम भूप सिंह था। इन्होंने राजस्थान सेवा आश्रम, राजस्थान सेवा संघ, विद्या प्रचारणी सभा, उपरमाल पंचबोर्ड इनकी स्थापना की थी। निम्नलिखित सूची में से उन नेताओं को चुनिए जिन्होंने बिजौलिया किसान आंदोलन में भाग लिया था। तो किस किस ने भाग लिया था? साधु सीताराम दास ने लिया था, फर्स्ट करेक्ट है। विजय सिंह पथिक ने लिया था, ये भी करेक्ट है। माणिक्यलाल वर्मा ने लिया था, ये भी करेक्ट है। और नारायण जी पटेल ने लिया था, ये भी करेक्ट है। तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ये तीनों ही करेक्ट हैं। अब बिजौलिया किसान आंदोलन के बारे में थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं हम। बिजौलिया किसान आंदोलन सबसे पहला और सबसे अहिंसात्मक ये आंदोलन था। चौवालीस वर्षों तक ये चला था। कब से कब तक? अठारह सौ सत्तानवे से लेकर 1941 तक ये चला था। ठीक है, अठारह सौ सत्तानवे से लेकर 1941 तक ये चला था। साधु सीताराम दास, इसके बाद विजय सिंह पथिक के बाद 1927 में, 1927 तक तो साधु सीताराम और विजय सिंह पथिक ने चलवाया। ठीक है, इसके बाद 1927 के बाद आए थे माणिक्यलाल वर्मा और रामनारायण चौधरी, इनके नेतृत्व में ये चला था। 1941 में ये खत्म हुआ था। मेवाड़ के प्रधानमंत्री थे सर टी विजय राघवाचार्य, ये आपको नाम याद रखना है, सर टी विजय राघवाचार्य, इन्होंने इसकी समाप्ति करवाई थी। प्रथम चरण था इनका स्वस्फूर्त किसान आंदोलन, जो कि अठारह सौ सत्तानवे से 1915 तक चला था, जिसमें साधु सीताराम दास, फतेह करण, ब्रह्मदेव दाधीच, नाथूलाल कामदार, नानजी पटेल, ठाकरी पटेल, प्रेमचंद भील और रामजीलाल सुरार, इनके नाम आते हैं। द्वितीय चरण में 1916 से 1922 तक चला था, 1916 से 1922 तक, जिसमें विजय सिंह पथिक और नारायण पटेल का नाम आता है। तृतीय चरण में ये चला था 1923 से 1941 में, जिसमें प्रमुख भूमिका निभाई माणिक्यलाल वर्मा, रामनारायण चौधरी और जमुनालाल बजाज ने। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तीन चरणों में ये चला था, 1916 से 1922 द्वितीय चरण, 1923 से 1941 तृतीय चरण और अठारह सौ सत्तानवे से 1915 प्रथम चरण था। निम्न में से कौन बिजौलिया किसान आंदोलन से संबंधित नहीं था? विजय सिंह पथिक बिल्कुल थे, सीताराम दास ये भी थे, माणिक्यलाल वर्मा ये भी थे। कौन नहीं था फिर? फर्स्ट ऑप्शन नहीं था, छगन राज चौपासनी वाला।
निम्नलिखित में से कौन बिजौलिया किसान आंदोलन से जुड़े हुए थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर रामनारायण चौधरी। रामनारायण चौधरी 1927 के बाद माणिक्यलाल वर्मा के साथ तृतीय चरण में सम्मिलित हुए थे। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। निम्नलिखित में से कौन बिजौलिया किसान आंदोलन से संबंधित द्वितीय जांच आयोग के सदस्य नहीं थे? ऑप्शंस हैं रमाकांत मालवीय, ठाकुर राज सिंह, मेहता तख्त सिंह और बिंदुलाल भट्टाचार्य। बिजौलिया में बिंदुलाल भट्टाचार्य आयोग ये अप्रैल 1919 में गठित हुआ था, अप्रैल 1919 में, जिसके सदस्य थे मांडलगढ़ के हाकिम बिंदुलाल भट्टाचार्य, दीवान थे अफजल अली हाकिम। नाम जरूर याद रखना है, पूछा जैसे अफजल अली हाकिम, ठीक है। इसके अलावा अमर सिंह राणावत, ये तीनों थे। फिर इसके बाद एक और आयोग नियुक्त किया गया 1920 में, जिसके सदस्य कौन थे? मेहता तख्त सिंह थे। इसके अलावा रमाकांत मालवीय थे और राब बेदला थे। कौन नहीं थे? बिंदुलाल भट्टाचार्य नहीं थे, जो द्वितीय आयोग की बात कर रहा हूं मैं। प्रथम आयोग में थे बिंदुलाल भट्टाचार्य, द्वितीय में नहीं थे, इसलिए फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। बिजौलिया के किसान आंदोलन को गांधी जी ने आशीर्वाद कब दिया था? गांधी जी ने 1920 के नागपुर अधिवेशन में इसको आशीर्वाद दिया था। 1919 और 1920 में जो विजय सिंह पथिक ने पथिक थे, उन्होंने कांग्रेस के अमृतसर और नागपुर अधिवेशन में गांधी जी से इसे अवगत कराया था और गांधी जी ने 1920 में नागपुर अधिवेशन में इसे आशीर्वाद प्रदान किया था। ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिजौलिया आंदोलन के दौरान 1922 के समझौते के प्रति बिजौलिया जागीरदार का रवैया कैसा था? इन्होंने पूर्ण रूप से स्वीकार कर लिया था, ठीक है। 11 जून 1922 को एक समझौता हो गया था जिसको बिजौलिया जागीरदार ने पूर्ण रूप से स्वीकार कर लिया था। श्रीमती रमा देवी राजस्थान के किस किसान आंदोलन से संबद्ध रही हैं? तो बिजौलिया किसान आंदोलन से संबंधित रही हैं श्रीमती रमा देवी। इसके अलावा अंजना देवी चौधरी, नारायणी देवी वर्मा भी इसका हिस्सा थी। अंजना देवी चौधरी और नारायणी देवी वर्मा। राजस्थान में सबसे पहले जेल में जाने वाली जो महिला थी वो थी अंजना देवी चौधरी, ये भी आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है वो कथन और कारण का है। ब्रिटिश दबाव के कारण मेवाड़ प्रशासन ने बिजौलिया आंदोलन से 1922 में समझौता किया था। ये बिल्कुल सही कथन है। बिजौलिया जागीरदार ने 1922 के समझौते की भावना को मानने से इनकार कर दिया था, ठीक है। तो ये भी सही कथन है, लेकिन एक दूसरे की व्याख्या नहीं है ये, ठीक है।
निम्न में से शेखावटी की किस महिला ने किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो किशोरी देवी, इनका नाम आता है शेखावटी में। शेखावटी की किशोरी देवी ने लगभग दस हजार महिलाओं का नेतृत्व किया था। किस जगह पर किया था ये? कठराथल गांव में। कठराथल कहाँ पर है? सीकर में। कठराथल गांव सीकर में किशोरी देवी ने लगभग दस हजार महिलाओं का 25 अप्रैल 1934 को नेतृत्व किया था। जकात, तोरावटी या शेखावटी किसान आंदोलन, इसका नेतृत्व किया था नरोत्तम लाल जोशी व हरदयाल ने। इसी के तहत किशोरी देवी ने 25 अप्रैल 1934 को कठराथल गांव सीकर में 10,000 महिलाओं का नेतृत्व किया था। शेखावटी जकात आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा पंडित नरोत्तम लाल जोशी। इसके अलावा एक और कौन थे? हरदयाल, ये भी आपको याद रखना है। किशोरी देवी भी शेखावटी जकात आंदोलन से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है, किसकी अध्यक्षता में शेखावटी किसान आंदोलन में दस हजार से अधिक जाट महिलाओं ने कठराथल में 25 अप्रैल 1934 को भाग लिया था? करेक्ट आंसर होगा इसका किशोरी देवी। किशोरी देवी के नेतृत्व में भाग लिया था। ट्रेंच कमीशन किससे संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है और अब भी आने के चांसेस फुल हैं। ट्रेंच कमीशन संबंधित है बेंगू किसान आंदोलन से। बेंगू के किसानों की शिकायतों की जांच करने के लिए ट्रेंच की अध्यक्षता में एक कमीशन स्थापित किया गया था। ठीक है, अब बेंगू किसान आंदोलन के बारे में देख लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चन करेंगे। मेवाड़ के ठिकाना था एक बेंगू, जिसमें किसानों में असंतोष व्याप्त था। तो 1921 में कृषक आंदोलन प्रारंभ होता है मेनाल नामक स्थान से। मेनाल कहाँ पर है? बेंगू में ही है। ठीक है, यहाँ पर विजय सिंह पथिक के आदेश से रामनारायण चौधरी के नेतृत्व में ये प्रारंभ होता है। यहाँ के ठाकुर थे उस टाइम अनूप सिंह, ये भी आपको याद रखना है। जो बेंगू किसान आंदोलन है वहाँ के ठाकुर कौन थे? अनूप सिंह थे। इन्होंने समझौता कर लिया था किसानों से, इसको संज्ञा दी गई थी बोलसेविक समझौते की। ये भी आपको याद रखना है, बोलसेविक समझौता। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि बोलसेविक समझौता किस किसान आंदोलन से संबंधित है? बेंगू किसान आंदोलन से। और किस ठाकुर से संबंधित है? अनूप सिंह से। 13 जुलाई 1923 ईस्वी को गोविंदपुरा गांव में रूपाजी और कृपाजी नामक दो किसानों को मार दिया गया था। रूपाजी व कृपाजी, ठीक है, इन दोनों किसानों को मार दिया गया था 13 जुलाई 1923। 13 जुलाई 1923, डेट भी आपको याद रखनी है, पूछी जा सकती है। तो चार चीज़ें मैंने आपको बताई। बेंगू किसान आंदोलन 1921 में प्रारंभ हुआ, मेनाल नामक जगह से प्रारंभ हुआ, अनूप सिंह यहाँ के ठाकुर थे, बोलसेविक समझौता इसको कहा गया, रूपाजी और कृपाजी जाट इसमें मारे गए थे। इसके अलावा 13 जुलाई 1923 को ये मारे गए थे रूपाजी और कृपाजी। इसके अलावा ट्रेंच कमीशन बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित है। इतने पॉइंट आपको याद रखने हैं।
क्वेश्चन क्या है, बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो रामनारायण चौधरी ने बेंगू किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। रूपाजी और कृपाजी किस आंदोलन में गोलीबारी में मारे गए थे? तो बेंगू किसान आंदोलन में रूपाजी और कृपाजी, एक गांव था गोविंदपुरा, गोविंदपुरा, यहाँ पर 13 जुलाई 1923 को मारे गए थे। 13 जुलाई 1923 को मारे गए थे, ठीक है। निम्न में से बूंदी के शासन के विरुद्ध गुर्जरों का कौन सा आंदोलन था? गुर्जरों का आंदोलन था बेंगू किसान आंदोलन, जो कि बूंदी के शासन के विरुद्ध था। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, बेंगू किसान आंदोलन के नेता जो शहीद हुए थे, तो रूपाजी और कृपाजी, ये दोनों नेता शहीद हुए थे, रूपाजी और कृपाजी बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित हैं। ये 13 जुलाई 1923 को शहीद हुए थे। 22 जून 1880 को चित्तौड़गढ़ में रश्मि परगना स्थित मातृकुंडिया नामक स्थान पर कौन सा किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ? तो 22 जून 1880 को जाट किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ था मातृकुंडिया नामक स्थान पर, जो कि चित्तौड़गढ़ में है। मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह, इनके अवयस्क शासनकाल में था ये जो आंदोलन हुआ था। नई भू राजस्व व्यवस्था के विरुद्ध ये हुआ था जाट किसान आंदोलन, रश्मि परगना मातृकुंडिया नामक जगह पर 22 जून 1880 को। 1927 में कुंवर मदन सिंह के नेतृत्व में किसानों ने कहाँ आंदोलन किया? तो करौली में कुंवर मदन सिंह के नेतृत्व में 1927 में किसानों ने आंदोलन किया था, यह भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, नीमूचाणा किसान आंदोलन हत्याकांड राजपूताना की किस रियासत में हुआ? नीमूचाणा से भी काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी। तो नीमूचाणा किसान आंदोलन ये अलवर से संबंधित है। इस टाइम जो राजा थे वो थे जयसिंह, ये भी पूछा जाता है कि नीमूचाणा किसान आंदोलन के समय राजा कौन थे? जयसिंह। 1923-24 में ये हुआ था, 1923-24 में नीमूचाणा किसान आंदोलन हुआ था, जब लगान की दर बढ़ा दी गई थी। तो 14 मई 1925 में आंदोलन कर रहे किसानों पर गोलीबारी चलाई गई थी, ठीक है। इसके बारे में आगे और देखेंगे हम। नीमूचाणा कांड के समय अलवर का शासक कौन था? महाराजा जयसिंह। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, नीमूचाणा हादसा कब हुआ था? तो नीमूचाणा हादसा हुआ था 24 मई 1925 को। डेट इंपॉर्टेंट है इसलिए पूछ ली गई है। 14 मई 1925 को नीमूचाणा हादसा हुआ था, जिसको गांधी जी ने जलियाला जलियांवाला बाग से भी बीभत्स बताया है। भाई इसको दोहरी डायर साई भी कहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, दोहरी डायर साई और जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी बीभत्स गांधी जी ने बताया है नीमूचाणा हत्याकांड को, जो कि अलवर में था, 14 मई 1925 को हुआ था और राजा जयसिंह थे वहाँ के, ठीक है। निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुए कृषकों के नृशंस हत्याकांड को महात्मा गांधी ने जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी बढ़कर बताया? नीमूचाणा हत्याकांड को, जो कि कब हुआ था? 14 मई 1925 को हुआ था, ठीक है, अलवर में हुआ था।
निम्नलिखित में से कौन सी घटना को महात्मा गांधी ने डायर के कृत्य से दुगनी बीभत्स कांड बताया? नीमूचाणा कांड, मई 1925 की घटना है ये। माधो सिंह व गोविंद सिंह का संबंध निम्नलिखित में से किस किसान आंदोलन से था? अलवर किसान आंदोलन से संबंधित थे माधो सिंह और गोविंद सिंह। इसके अलावा गंगा सिंह और अमर सिंह भी प्रमुख नेता थे। वर्ष 1921 में किसानों का सुअर विरोधी आंदोलन किस राज्य में चला था? तो सुअर विरोधी आंदोलन अलवर राज्य में चला था, ये भी आपको याद रखना है। अगला हमारा क्वेश्चन है, नयनुराम ये किस किसान आंदोलन से संबंधित थे? तो जो नयनुराम थे ये बूंदी प्रजामंडल से संबंधित हैं, ठीक है। अब हम एक डिटेल देख लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। राजस्थान सेवा संघ में बिजोलिया किसान पंचायत की सफलता के बाद बरड़, जो कि बूंदी में है, वहाँ के किसान आंदोलन ने एक आंदोलन प्रारंभ किया। इस आंदोलन की जो चरम सीमा थी वो दो अप्रैल, 2 अप्रैल को एक घटना हुई थी। 2 अप्रैल 1923 को एक डाबी में, डाबी नामक जगह पर एक अप्रिय घटना हुई, जहाँ पर पुलिस अधीक्षक थे बूंदी के इकराम हुसैन। नाम आपको जरूर याद रखना है, बूंदी के पुलिस अधीक्षक कौन थे? इकराम हुसैन। इकराम हुसैन। इन्होंने गोली चला दी और जिसमें दो किसान मारे गए थे। कौन-कौन से? नानक भील, नानक भील और दूसरे किसान थे देवीलाल गुर्जर, देवीलाल गुर्जर, ठीक है। नानक भील और देवीलाल गुर्जर ये दोनों मारे गए थे। नैनू राम जी ने नानक भील झंडा गीत, प्राण मित्रों भले ही गवाना पर झंडा ने नीचे झुकना, ये गीत गाया था। ये फेमस गीत है उस टाइम का। और माणिक्यलाल वर्मा ने उसी समय अर्जी नाम से एक शीर्षक, एक गीत भी लिखा था अर्जी नाम से, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि अर्जी गीत किसने लिखा था? माणिक्यलाल वर्मा ने लिखा था और बूंदी किसान आंदोलन के इस टाइम पर ही लिखा था। ये जो किसान आंदोलन था, बूंदी किसान आंदोलन, ये पूरी तरह राज्य के खिलाफ था, ना कि जागीरदार के खिलाफ, इसलिए इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। बूंदी किसान आंदोलन 1922 से 1927 तक चला, 1922 से 1927 तक ये चला था, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। बूंदी किसान आंदोलन नैनूराम से संबंधित है, माणिक्यलाल वर्मा से संबंधित है। इकराम हुसैन नामक अधीक्षक ने गोली चलाई थी जिसमें नानक भील और देवीलाल गुर्जर मारे गए थे। ये घटना जिस जगह पर हुई थी उस जगह का नाम है डाबी, डाबी कांड इसको बोला जाता है, ठीक है। इनमें से कौन बूंदी राज्य में हुए कृषक आंदोलन का नेता था? तो करेक्ट आंसर है Nayanu Ram Sharma, first option correct है। बूंदी किसान आंदोलन का संबंध कब से कब तक रहा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 1922 से 1927 तक रहा है, ठीक है। नानक भील व देवीलाल गुर्जर का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? नानक भील और देवीलाल गुर्जर, इनकी जो घटना डाबी कांड हुआ था उसमें इनकी मृत्यु हो गई थी, डाबी कांड, जिसमें इकराम हुसैन ने गोलियां चलाई थी। तो नानक भील और देवीलाल गुर्जर ये बूंदी किसान आंदोलन से संबंधित हैं, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा।
इनमें से किसने मेव कृषक आंदोलन का नेतृत्व किया? तो यासीन खां, इन्होंने मेव कृषक आंदोलन का प्रारंभ किया था। मेवात क्षेत्र अलवर व भरतपुर में 1932 में यह आंदोलन प्रारंभ हुआ, जिसमें गुड़गांव के यासीन खान और अंबाला शहर के गुलाम भीख नारंग ने यह प्रारंभ किया था। तिजारा, किशनगढ़ और रामगढ़ की निजामत में जहाँ मेव बसे हुए हैं वहाँ पर यह प्रारंभ हुआ था। इसकी समिति नियुक्त कर दी थी एक राजा दुर्जन सिंह के अध्यक्षता में, ये भी आपको याद रखना है। निम्न में से कौन सा स्थान 1920 के किसान आंदोलन के दौरान शेखावटी के पंचपाणे ठिकानों में से एक है? तो शेखावटी के पंचपाणे ठिकानों में से एक है श्री माधोपुर। कौन कौन से थे? एक नहीं था ये पूछा है हमसे, तो श्री माधोपुर नहीं था। कौन कौन से पंचपाणे ठिकाने थे? पहला आता है बिसाऊ, दूसरा आता है डूंडलोद, डूंडलोद, तीसरा आता है मलसीसर, मलसीसर, चौथा आता है मंडावा, मंडावा, और पांचवा आता है कौन सा? नवलगढ़। ये पंचपाणे थे, नवलगढ़, मंडावा, बिसाऊ, डूंडलोद और मलसीसर। तो यहाँ पर तीन हैं, मलसीसर, मंडावा, डूंडलोद, बिसाऊ और नवलगढ़, ये भी पंचपाणों में शामिल हैं। अगला क्वेश्चन हमको सम्मिलित करना है। बिजोलिया किसान आंदोलन अठारह सौ सत्तानवे में प्रारंभ हुआ था और 1941 में खत्म हुआ था, चौवालीस वर्षों तक चला था। सीकर में जो आंदोलन हुआ था शेखावटी, वो 1922 में प्रारंभ हुआ। डाबड़ा कांड, डाबड़ा कांड उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। डाबड़ा कांड 13 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था डीडवाना में। डीडवाना परगना के डाबड़ा में एक आंदोलन में घटनास्थल पर ही काफ़ी सारे लोगों को मार दिया गया था। चंडावल का जो किसान आंदोलन था वो 1945 में हुआ था। डेट आपको याद रखनी है, चंडावल का किसान आंदोलन 1945 में मारवाड़ लोक परिषद के कार्यकर्ताओं पर लाठियां बरसाई गई थी, जिसमें अनेक लोग घायल हो गए थे। और सीकर में 1922 में आंदोलन चालू हुआ था। ठीक है, सीकर के कूदन में 25 अप्रैल 1935 को किसान आंदोलन की घटना में चार किसानों की मृत्यु हो गई थी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न आंदोलन के प्रारंभ वर्ष में से कौन सा सही नहीं है? तो सबसे पहले है बिजौलिया, अठारह सौ सत्तानवे में प्रारंभ हुआ, बिल्कुल सही कथन है ये। डावड़ा कांड उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ, ये भी सही है, तेरह मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था ये। चंडावल घटना उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई, ये भी सही है। ठीक है, इसके अलावा सीकर आंदोलन, सीकर आंदोलन कब हुआ था? 1922 में हुआ था। ठीक है, जो चंडावल घटना है वो 1945 और 1942 से स्टार्ट हुई थी। ठीक है, 1945 में तो हुई थी, लेकिन 1942 से स्टार्ट हुई थी। हमसे प्रारंभ वर्ष पूछा है, 1942 से स्टार्ट हुई थी। 28 मार्च 1942 को ये स्टार्ट हुई थी।
निम्नलिखित घटनाओं का कालानुक्रम क्या है? कालानुक्रम बताना है। सबसे पहला जो काल है वो है मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड। मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड हुआ था 1913 में। इसके बाद नीमूचाणा हत्याकांड हुआ था 1925 में। इसके बाद चंडावल हत्याकांड हुआ था 1942 में और इसके बाद डावड़ा हत्याकांड हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में। ठीक है, तो ये क्रम आपको जरूर याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा युग्म हमारा गलत है? बीकानेर के नरोत्तम लाल जोशी, नरोत्तम लाल जोशी शेखावटी से संबंधित थे, ना कि बीकानेर से, तो फर्स्ट ऑप्शन गलत हो जाएगा। बिजौलिया विजय सिंह पथिक, बूंदी नैनूराम शर्मा और बेंगू रामनारायण चौधरी, ये सही है। ठीक है, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।